दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की details लेना चाते हैं, inquiry करना चाते हैं, किसी भी university, किसी भी college या किसी भी course के बारे में, आप admission लेना चाते हैं किसी भी course में या कुछ जानना चाते हैं उसके बारे में, तो नीचे description box में हमने link दिया है, link पर आप जैसे ही click करेंगे, एक form नाम है आपका, आपकी mail ID है, phone number है, और किस state से आप हैं, और कुछ भी अगर आप special comment में डालना चाते हैं, कुछ अलग से जानकरी चाते हैं, और कुछ भी आप लिखना चाते हैं, जैसे कुछ detail में आप जानना चाते हैं, तो वहीं जो box है, उसके अंदर अपने query को आप type करे और भेज दे हमें, हम आप से personally contact जरूर करेंगे, और आपके हर तरह के सवालों के जवाब हम आपको जरूर देंगे, दोस्तों आप में से कोई भी student अगर online MBA करना चाता है, online MBA के हला कि आजकल तो आपके पास बहुत सारे scopes हैं, बहुत सारी अच्छी अच्छी universities आ गई हैं, वो भी अलग-अलग है, जैसे normally अगर आप देखें तो 20,000 रुपे पर समस्टर से लेकर, एक लाग रुपे पर समस्टर तक की फीस आपकी हो सकती है, अगर आप online MBA करना चाते हैं, हमने बहुत बार students की मदद की है, admission लेने में, साथ में guide करने में कौन सी अच्छी universities हैं, जो क क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती हैं, साथ में ही क्या फीस होगी, और साथ ही online MBA करने से पहले क्या-क्या साफधानिया आपको बरतनी चाहिए, ऐसे कई सारी बातें जो आज डिसकस करेंगे अपने इस वीडियो में, ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों, बने रही है आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Distance and Online Education in India और मेरा नाम है विरिंदे वर्मा, जैसे आप सभी जानते हैं, देश-विदेश की Universities, Colleges, उनके Courses को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं, दोस्तों हलग ये देखा जाए तो बहुत सारे courses online कराए जाते हैं, आप BJMC भी online कर सकते हैं, MJMC online कर सकते हैं, BBA, BCA, साथ में ही और भी बहुत सारे courses जैसे की BAB.com, MA, M.com, BSC जैसे courses भी आप online कर सकते हैं, अलग-अलग universities, अलग-अलग तरीके से करवाती हैं, समस्टर मोड में exam सोते हैं, बस आप देख लें कि ज courses आप online नहीं कर सकते हैं, उस पर भी हमने एक detail वीडियो बनाया था, आप उस वीडियो को देखेंगे description box में, हलाकि उसका link हम जरूर डाल लेंगे, आपको पता चल पाएगा कौन-कौन से courses आप online कर ही नहीं सकते, अगर कोई university आपको offer करती भी है, तो भी वो किसी काम की नही आप दोस्तो MBA करते हैं online, या किसी भी course को आप online करते हैं, तो दो intake होते हैं, मतलब दो बार आप साल में admission ले सकते हैं, एक तो होता है दोस्तो June-July सभी को पता है कि June-July में जो exams होते हैं, एक तो ये intake होता है, दूसरा होता है December-January, या January-February भी आप इसको बोल सकते हैं, य टाइप करें, टाइप आपका नहीं होता है, आप टाइप करना चाहते हैं, हमसे आप contact करें, हम आपका टाइप किस ना किसी अच्छी उनिवस्टी से जरूर करवा देंगे, और हो सकता है कि कोई ऐसी उनिवस्टी भी आपको हम आफर कर दें, जहां आपकी approach नहीं है, किसी courses के बारे में information लेने के लिए हमारी website को आप visit करें www.universityindia.in, वहाँ सभी university की information और सभी courses की information आपको वहाँ से मिल जाएगी, जैसा दोस्तों मैंने भी आपको बताया था कि दो intakes होते हैं, और जो fee है, fee अगर MBA की हम इस specifically बात कर रहे हैं, तो उसकी fees 20,000 रुपे से लेकर 1,000, पर semester तक किसी भी अच्छी university की fees हो सकती है, वो depend करता है university to university, और साथ में मनारसी मुझी के अगर हम बात करें, fees और भी बहुत जादा है, और भी दूसरी universities की बात करें, सुरेश ग्यान विहार की बात करें, सुभारती universities जैसी universities भी हैं, उनकी हम बात करें, सभी universities की दोस्तों fees अलग-अलग है, किस university में आप admission लेते हैं, या आप पर depend करता है, अपने विवेक से काम ले, university की अच्छे से आप पड़ताल करें, अच्छे से university के बारे में जाने, और जब पूरी तरह से आप satisfy हो जाएं किसी भी university के बारे में, तभी आप admission लें, अगली वीडियो आप किस university के बारे में चाहते हैं, या फिर किस course के बारे में आप जानना चाहते हैं, जो online करवाई जाते हैं, आप हमें comment box में जरूर बताना, suggestion जरूर देना, अगला वीडियो हम उसी university और उसी course पर लेकर आएंगे, और आपके सभी तरह के doubts को हम clear जरूर करेंगे, दोस्तों हमारे इस इसी तरह की educational वीडियो हम आपके लेकर आ सकें सबसे पहले, बहुत बहुत शुक्राइद और जन्नेवाद हमारे इस वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए